हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए question paper लाए हैं JKAS IAS Parvaz Qualifying Test 2022 का यानि जो previous year Parvaz IAS JKS का question paper पूछा गया था देखेंगे इसमें कि किस किस तरह के questions पूछे गए थे इन questions से आपको पता चलेगा कि आने वाले exam में किस तरह के questions पूछे जा सकते हैं और कौन कौन से topics में question पूछे जा सकते हैं मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को end तक जुरूर देखें इसके अलावा वीडियो को like भी करें और share भी करें और जो जो question आपको आता है उसका answer आफ नीचे comment section में साथ साथ लिखते जाएंगे और देखें कि आपको कितने questions का सही answer आता है आज की वीडियो में हम general awareness related questions लेंगे ये part 1 वीडियो रहेगे इसके बाद हम आने वाले दिनों में continuously इस paper पे आफ के लिए videos बनाएंगे तो चलिए जी देखते हैं आज का पहला question पहला question है which of the following is not a plantation crop आपको बताना इन मैंसे plantation crop कौन सी नहीं है option से आपके पास coffee, tea, rubber या फिर wheat तो आप अपना-पना answer try कर सकते हैं इसका सही answer रहेगा part D wheat एक plantation crop नहीं है दोस्तों यहाँ पर आपको plantation crop के बारे में जरूर याद रखना होगा plantation crop वो crop होती है जो की commercial purposes के लिए उगाई जाती है और plantation crop usually बहुत सारे जमीन पे यानि जो बहुत बड़ी जमीन है उस पे इसको लगाया जाता है दोस्तों plantation crop को cash crop भी कहा जाता है और wheat के अलावा अगर हम rice की बात करें यानि चावल की बात करें तो चावल भी एक plantation crop नहीं है इसके अलावा ये भी याद रखें कि plantation crop जो है ये usually tropical और sub-tropical regionals में उगाई जाती है चले जी next question देखते हैं which one of the following is not a method of mining आपको बताना इन मेंसे कौन सा mining का method नहीं है options आपके पास sharp mining, refining, underground mining या फिर open cast mining तो इसका जो सही answer रहेगा वो है part भी refining एक mining का method नहीं है दोस्तों अगर हम sharp mining की बात करें तो sharp mining भी एक mining का process होता है जिसमें हम ठीक जमीन की surface से एक नीचे straight hole बनाते हैं फिर इसी hole के नीचे जो है branch निकाली जाती है और mining की जाती है और जो leverage होते हैं वो इसी hole से उपर जाते हैं या फिर नीचे आते हैं और इसके अलावा जो minerals निकाले जाते हैं वो भी यहीं से उपर lift किये जाते हैं तरह अगर हम underground mining की बात करें तो underground mining जो है यह simply mining का process है जिसमें हम जमीन के नीचे से जो minerals है वो निकालते हैं फिर चाहे हम shaft के जरीए से जमीन के नीचे चले जाएं या फिर किसी tunnel के जरीए से नीचे चले जाएं तो हम इसको underground mining कहींगे और जो इसके बाद next important चीज है वो है open cast mining open cast mining क्या होती है यह simply जमीन के उपर एक बहुत बड़ा गड़ा किया जाता है और यह बिल्कुल open रहता है और इसी गड़े में खुदाई की जाती है और जो minerals है वो निकाले जाते हैं सारे जो मजदूर वागेरा जो चीज़ें होती है वो बिल्कुल open में होती है और यहीं से फिर वो extract किया जाता है और इसी तरह अगर हम refining की बात करें तो refining एक process है जिसमें हम impurities को अलग करते हैं remove करते हैं किसी भी substance से next question coffee plantation in Brazil are known as आपको बताना था कि बराजिल में जो coffee fields होते हैं उनको क्या कहा जाता है options आपके पास downs, campus, fathendas या फिर pampas तो इसका जो सही answer है वो है part C जो बराजिल के coffee fields होते हैं उनको fathendas कहा जाता है दोस्तो जब हम down की बात करते हैं तो ये grass fields होते हैं ज्यादतर ये आस्टेलिया में पाये जाते हैं और इसके अलावा इंगलेंड में भी इनको पाया जाता है ये temperate grasslands होते हैं अगर हम campus की बात करते हैं तो campus भी ये grasslands होते हैं जो कि South America और ब्राजिल में पाये जाते हैं इसके बाद अगर हम पैमपास की बात करते हैं तो पैमपास भी ग्रास लेंडस होते हैं जो की बहुत ही फर्टाइल होते हैं ये साउथ अमेरिका और अर्जेंटीना में पाए जाते हैं आपको बताना है कि इंडोनेशिया में जो कोलोनियल सुपर पावर राज करते थे उस टाइम पे तो उन में से किसने शुगर केन की प्लानेशन पे अपनी डॉमिनेशन रखी थी कौन शुगर की मनोपली करता था तो आपके पास डच, फ्रेंच, ब्रिटिश या फिर अमेरिक तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है पार्ट ए दोस्तों डच ने इंडोनेशिया में शुगर केन की प्लानेशन पे पूरा जो मार्केट है उसको अपने कबजे में किया था और यहां से वो हाई कॉलिटी जो शुगर है उसको एक्सपोर्ट करते थे अपने मुलकों में औ आपको जो दो ओप्शनिस दी गई हैं आपको बताना इन में से कौन सी ओप्शन सही है ओप्शन वन थी ग्रेप कल्टिवेशन इस स्पैसलिटी आफ मेडिटेरियन एग्रिकल्चर यह पहला स्टेटमेंट है दूसरा है वाइन आर प्रिडूसर फ्राम हाई कॉलिटी ग्रे इस करेक्ट या फिर बोथ आर इनकरेक्ट तो इसका जो सही आंसर है वो रहेगा पार्ट भी बोथ वन एंड टू आर करेक्ट दोस्तों मेडिटेरियन एग्रिकल्चर यह मेडिटेरियन रिजनिस में किया जाता है जहां पर मेडिटेरियन कलाइमेट पाया जाता है और मेड Mediterranean Sea के आसपास जो कलाइमेट बनता है Mediterranean Sea से जो कलाइमेट बनता है उसी से ये associated है और जो पार्टस इसमें आते हैं यानि जो मुल्क इसमें आते हैं उनमें कैलिफोर्निया है चिली है ऑस्ट्रेलिया है और सौथ अफ्रीका है दोस्तों अगर हम Mediterranean Agriculture में क्रॉप्स की बात करें तो जो आहम क्रॉप्स है उनमें वीट है उनमें बार्ले है टेमाटो है ग्रेपस है ग्रेपस के अलावा ओलियू नेक्स्ट क्वेशन है आपको कॉलम फॉस्ट को कॉलम सेकंड के साथ मिलाना है जमशीत पोर को बताना है क्या कहा जाता है इनमें से इसी तरह बोबोनिश्वर क क्या कहा जाता है घाजियाबाद को इन में से क्या कहा जाता है मसूरी को क्या कहा जाता है और लास्ट में गोवा को क्या कहा जाएगा आपको ये मैश करना है कौन किसके साथ मिलेगा इस क्रेशन का आंसर मुझे आप खुद नीचे कमेट सेक्शन में लिख कर बताएंगे तो दोस्तो ये थी part 1 वीडियो इस paper से related उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करने के साथ साथ share जूरूर करें दोस्तो हम मिलेंगे आप से next वीडियो में तब तक के लिए take care